अस्सलाम वालेकुम, welcome to the Peads World. मेरा नाम dr Ahmed Rasool है, मैं माहिर अमराज़ बचगान हूँ। आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो ओपीडी ओपीडी बेसिस पर देखा जाने वाला एक बहुत कॉमन सी प्रेजेंटेशन है बच्चों की। पेरेंट्स अक्सर हमारे पास आते हैं कि डॉक्टर साहब इसकी नाक से खून बह रहा है, और जब हम देखते हैं तो वो या तो एक नथने से खून बह रहा होता है या दोनों नथनों से खून बह रहा होता है। इसको मेडिकली EPISTAXIS कहा जाता है और इसकी वजह यह है कि हमारे नाक में एक एरिया होता है जिसको लिटल्स एरिया कहते हैं। उस पर काफ़ी ज़्यादा नसों का बंडल पड़ा होता है कि अगर वो किसी भी स्ट्राइक की वजह से, बच्चे के चोट लगने की वजह से, या बच्चों में अमूमन एक आदत होती है कि वो नाक में उंगली मारते रहते हैं, उसकी वजह से वो एरिया ब्लीड कर जाता है और हमें ये सुनने को मिलता है कि डॉक्टर साहब इसकी नाक से खून बह रहा था। अब इसमें खून बहने की बेसिस पर हम इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि अगर तो इसकी दो टाइप्स हैं कि नाक अगले हिस्से, नाक के अगले हिस्से से खून बह रहा होता है या नाक के पिछले हिस्से से खून बह रहा होता है। और इसको क्लिनिकली या हिस्ट्री के बेसिस पर हम डिफ्रेंशिएट इस तरह करते हैं कि अगर नाक के अगले हिस्से से खून बह रहा होता है तो वो एक नथने से बह रहा होता है, लेकिन अगर दोनों नॉस्ट्रिल से खून आ रहा हो तो इसकी अमूमन वजह पिछ, नाक के पिछले हिस्से से खून बहना होता है। अब अमूमन देखा जाता है कि तीन साल से पाँच साल की उम्र के जो बच्चे हैं उनमें तीस फ़ीसद बच्चे ऐसे हैं जो ज़िंदगी में एक दफ़ा EPISTAXIS को लाजमी फ़ेस करते हैं, और पाँच साल से दस साल की उम्र के जो बच्चे हैं वो पचास फ़ीसद बच्चे अपनी ज़िंदगी में एक दफ़ा EPISTAXIS को लाजमी फ़ेस करते हैं। अब इसमें हम देख सकते हैं कि अक्सर पेरेंट्स कंप्लेंट करते हैं, डॉक्टर साहब इसने ना पहले इसकी नाक से खून निकल रहा था, फिर उसके बाद इसने जो वॉमिट की है उसमें भी खून था। तो अक्सर पेरेंट्स ये गलती करते हैं कि जब बच्चे की नाक से खून निकल रहा होता है तो उसको लिटा देते हैं या उसको सर पिछली साइड पर कर देते हैं, जिसकी वजह से वो खून हलक में चला जाता है और ब्लड स्टेन वॉमिटिंग बच्चे कर लेते हैं। अगर तो एक नथने से, एक नोस्ट्रिल से खून बह रहा है तो इसमें कोई परेशानी की अलामत नहीं होती, लेकिन अगर पिछले हिस्से से खून बह रहा हो और दोनों नोस्ट्रिल से खून बाहर आ रहा हो तो हमें इसके लिए इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है। अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि अगर घर में बच्चे की nakseer फट जाती है तो हम उसके लिए क्या एहतियाती तदबीर फ़ौरी तौर पर कर सकते हैं। सबसे पहले पेरेंट्स को ये चाहिए कि बच्चों को लटाएँ मत, उसका सर पीछे वाली साइड पर मत करें, क्योंकि इससे ब्लड उसके हलक में जा सकता है। आप बच्चे का सर आगे की साइड पर कर दें ताकि वो जो खून बह रहा है वो उस टाइम पर बह जाए। दूसरा, आप ये करें कि उसकी नॉस्ट्रिल्स पर प्रेशर अप्लाई करें, इस एरिया पर प्रेशर अप्लाई करें और फाइव टू टेन मिनट्स नोट करके घड़ी पर नोट करें और फिर फाइव टू टेन मिनट्स के लिए प्रेशर अप्लाई करें। अमूमन पेरेंट्स ये करते हैं कि एक दो मिनट के लिए प्रेशर अप्लाई करते हैं, फिर देखते हैं छोड़ के उसे तो इस तरह ब्लड नहीं बंद होता है अमूमन। तो आप प्रेशर अप्लाई करें नॉस्ट्रिल्स पर पाँच से दस मिनट के लिए अप्लाई करके रखें और फिर छोड़ें। दूसरा, अगर ब्लड इसके बाद भी ना रुक रहा हो तो आप अपने करीबी डॉक्टर से रजू लाजमी करें। इसके बाद हम देख सकते हैं कि अब कुछ बच्चे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा कंप्लेंट होती है कि बार बार उनकी नकसीर फट रही होती है, उनके मसूड़ों से खून निकल रहा होता है या कोई भी चोट लगती है तो उनका ब्लड रुकना बंद नहीं होता। इसके लिए फिर हम उसके ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स के लिए भी इन्वेस्टिगेट करते हैं, जिसमें हम C B C, clotting profile, factor eight, nine ये करवा सकते हैं। अब इसमें एक चीज़ और बड़ी देखने वाली है कि हम अक्सर बच्चे ये कंप्लेंट करते हैं गर्मी में, और पेरेंट्स की एक मिथ है कि ये गर्मी की वजह से डॉक्टर साहब बच्चे को गर्मी हो गई है तो उसकी वजह से इसकी नकसीर फटने लगी। ये किसी हद तक ठीक भी है क्योंकि जैसे ही ड्राई एयर नोस्ट्रल्स के अंदर जाती है तो वो नोस्ट्रल्स को ड्राई कर देती है और बच्चे जैसे ही स्ट्राइक करते हैं या उंगली मारते हैं तो वो ब्लीड कर जाता है। बहरहाल इसमें ऐसा कोई गर्मी वाला फैक्टर नहीं है, लेकिन हाँ ड्राई जो एयर हमारे नोस्ट्रल्स में जाती है उसकी वजह से बच्चे ब्लीड कर सकते हैं। अब इसमें हम दवाइयाँ क्या तजवीज़ करते हैं उस पर डिस्कस करते हैं। हम जो सबसे पहले ये कर सकते हैं कि बच्चों को काउंसल करें, डोंट पैनिक। अगर बच्चे की नकसीर फट जाती है तो पैनिक मत करें क्योंकि इससे बच्चा और ज़्यादा वरी हो जाएगा। आप सबसे पहले उसको काउंसिल करें कि बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, ये थोड़ी देर के लिए होगा फिर ठीक हो जाएगा। दूसरा, हम लिक्विड पैराफिन के ड्रॉप्स दे सकते हैं। ड्राई वेदर की वजह से अगर हो रहा है तो लिक्विड पैराफिन ड्रॉप्स दे सकते हैं, नॉट्स नाइन ड्रॉप्स भी दे सकते हैं। और अक्सर औक़ात देखा गया है कि बच्चे जैसे ही दस साल की उम्र को क्रॉस करते हैं तो ये या तो बिल्कुल ठीक हो जाता है मसला, या उसकी फ्रिक्वेंसी इतनी कम हो जाती है कि वो भी आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाती है। तो इस सिलसिले में अगर तो लास्ट में मैसेज मेरा ये है कि अगर आपके बच्चे के ऑन एंड ऑफ़ कभी हो गया है तो कोई मसले वाली बात नहीं है, लेकिन अगर ये बार बार हो रहा है तो आप लाजमी अपने करीबी डॉक्टर से चेक करवाएं। Thank you so much.